नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हेल्थ चैनल Hindi Medical में। आज फिर एक हेल्पफुल वीडियो के साथ में Sonu Thakur उपस्थित हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे दांत खाज खुजली के बारे में। अगर आप भी दांत खाज खुजली से काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी ज़्यादा दवाओं का इस्तेमाल कर चुके हैं फिर भी ठीक नहीं हो रहा है, ठीक हो रहा है फिर हो जा रहा है, ऐसी समस्या से आप परेशान हैं, तो आज मैं आपको ऐसे कुछ मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपके दांत खाज पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। ऐसा नहीं मैं खुद करा, मैंने अपनी दुकान में बहुत से कस्टमर को ये दवाई दी और काफ़ी ज़्यादा आराम मिला है, पूरी तरह से उनके दांत खाज ठीक हो चुके हैं। तो काफ़ी बेस्ट ये दवा है, तो आज हम उन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें।
दोस्तों आपके पुरानी से पुरानी दांत खाज को ठीक करने के लिए जो मेडिसिन के बारे में हम जानेंगे वो चार तरह के हैं। कैंडी फोर्स दो सौ, लिकोप, एट्रॉक्स पच्चीस एम जी और एक क्रीम लुलिकनाजोल क्रीम लीजिए या केटोकोनाजोल क्रीम लीजिए, कोई एक लीजिए। आप ब्रांड का लेंगे तो लुली मैक ले लीजिएगा, नहीं तो अगर केटोकोनाजोल में लेंगे तो आप के जेड क्रीम लीजिएगा। दोनों का रिजल्ट काफ़ी बेस्ट है। अभी मेरे पास लिफोर्ड का है लुलीफोर्ड क्रीम, ये मोलिक्यूल उतना बेस्ट नहीं है, लेकिन आप लुली मैक या के जेड कोई एक क्रीम लीजिएगा, काफ़ी बेस्ट रिजल्ट आता है। कभी भी आप दांत खुजली का एक क्रीम का ही इस्तेमाल करें, चार पाँच कंपोजिशन वाले क्रीम नहीं, क्योंकि चार पाँच कंपोजिशन वाले क्रीम में स्टेरॉयड रहता है और तुरंत तो आराम दे देता है, लेकिन छोड़ने के बाद फिर हो जाता है। इसलिए हमेशा आपको एक कंपोजिशन वाला एक क्रीम इस्तेमाल करें, जैसे लुलिकनाजोल एक परसेंट या केटोकोनाजोल दो परसेंट या क्लोबेटासोल, कोई एक कंपोजिशन हो क्रीम में। क्रीम आप ऊपर देख सकते हैं, जैसे नीचे लुलीफोर्ड नाम दिया, ऊपर लुलिकनाजोल दिया है, ऐसे ही आप कंपोजिशन देख सकते हैं, एक कंपोजिशन हो। ऐसा नहीं कि चार पांच कंपोजिशन आते हैं मिलके काफ़ी क्रीम आते हैं, तुरंत तो आराम दे देते हैं, लेकिन वो स्टेरॉइड रहते हैं, छोड़ने के बाद फिर हो जाते हैं। ये सबसे बड़ा दिक्कत होता है और अधिकतर लोग नहीं जानते। और दुकान वाले या झोला छाप वाले आपको चार पांच कंपोजिशन वाले ही क्रीम देते हैं, जिससे आपको तुरंत तो आराम मिल जाता है, आप सोचते हैं ठीक हो गया, लेकिन वो फिर हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा दिक्कत हो जाता है। अब बात करें इनका इस्तेमाल कैसे करना है, क्योंकि इस्तेमाल करना सबसे ज़रूरी है। तो कैंडी फोर्स दो सौ का आप रोज़ाना एक गोली इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके ऊपर देखिए ट्राकानाजोल दो सौ है। अगर आप कैंडीथ्रॉल दो सौ एम जी लेंगे भी वो भी बेस्ट है। कैंडीथ्रॉल भी आता है जो ग्लेनमार्क कंपनी का, उसका भी रिजल्ट काफ़ी बेस्ट आता है। अभी मेरे पास कैंडी फोर्स है, ये इट्राकोनाजोल है। एक बात ध्यान देना है, कॉम्पोजिशन इसका इट्राकोनाजोल दो सौ एम जी है। तो आप इसका रोज़ाना एक गोली इस्तेमाल करेंगे। अगर आप काफ़ी ज़्यादा पुराना है, दो तीन साल पुराना अगर आपका दांत खाज है, तो आप इसे तीन सौ एम जी इस्तेमाल करेंगे। जैसे सौ एम जी इसका सौ एम जी भी आता है, जैसे कैंडी फोर्स सौ एम जी आता है, तो एक टाइम सौ एम जी या दूसरे टाइम दो सौ एम जी, यानी दिन में सौ एम जी इस्तेमाल करें और रात को दो सौ एम जी इस्तेमाल करें। तो ऐसे आप गोली का इस्तेमाल कर सकते हैं आपका। इसके बाद लिकोप गोली को एक रोज़ रात में आप इस्तेमाल करें। इसके बाद एट्राक्स पच्चीस एम जी का दिन में एक गोली इस्तेमाल करें। इन दोनों को चेंज मत करिएगा। लिकोप बढ़िया कंपनी और इसका रिजल्ट बेस्ट आता है, और एट्राक्स भी रेड्डी कंपनी का, इसका भी रिजल्ट बेस्ट आता है। इन दोनों को, लिकोप को आप रात को एक गोली और एट्रॉक्स को दिन में एक गोली इस्तेमाल करिए। ऐसा आप लगातार एक मंथ करें। और क्रीम को उस जगह इस्तेमाल करते रहिए कि जहाँ पे दांत खाजुल हुए हैं। अगर मोटा दांत खा जाए तो आप उस जगह पूरी पूरी लगाएं। और रात को ज़्यादा लगाएं क्योंकि रात में दिन होता है, गर्मी होता है तो इन्फेक्शन के चांस रहते हैं, तो आप रात को क्रीम का ज़्यादा इस्तेमाल करते हो काफ़ी वेस्ट होगा। तो ऐसा आप लगातार एक मंथ कर तक करें, देखें आपके दांत खाज पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। दांत खाज में सबसे ज़्यादा यही प्रॉब्लम होता है कि वो ठीक नहीं होते, इसके बहुत से कारण हो सकते हैं। अगर आपके दांत खाज हैं तो आपको साफ़ सफाई से रहना पड़ेगा, अपने कपड़े रोज़ाना चेंज करने होंगे, अपने खान पान पर काफ़ी नियंत्रण करना होगा, जैसे गर्म मसाले, बैगन, ऐसे कुछ सब्जियाँ आती हैं जिसका इस्तेमाल करना आपको बंद करना होगा, ये सब काफ़ी ध्यान देना होगा, तो आपके दांत खाज काफ़ी तेज़ी से ठीक हो जाएंगे। मैंने दोस्तों ये जो चारों मेडिसिन बताई है, मैंने खुद बहुत कस्टमर को दिया रहा, उन्हें काफ़ी तेज़ी से दांत खाज खुजली से आराम मिला और पूरी तरह आराम मिला गया है। और आपके भी दांत खाज खुजली और आप डॉक्टर की सलाह से दवा लेते हैं तो ज़्यादा बेस्ट है, डॉक्टर की सलाह से लेकर ही दवा लेना चाहिए। लेकिन अगर आप किसी झोला छाप डॉक्टर से दवा ले रहे हैं या किसी जाके खुद किसी मेडिकल शॉप से दवा ले रहे हैं तो आप इन चारों दवाओं का इस्तेमाल करिए। थोड़ा सा महंगा पड़ेगा लेकिन आपके एक महीने में दांत खाज पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। ऐसा होता है कि आप शुरू में होता है कि आप क्रीम लगा रहे हैं आराम मिल रहा है, क्रीम लगाना आराम मिल रहा है, करते करते छः महीना साल भर दो साल हो जाता है और पूरी तरह ठीक नहीं होता है। तो शुरू सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, लोग पूरी दवा नहीं चलाते हैं। शुरुआत में ही आप इन चारों मेडिसिन का चला दें, आपके दांत खाज खुजली एक महीने के अंदर पूरी तरह ठीक हो जाएंगे और दोबारा नहीं होंगे। अब शुरुआत में आप सिर्फ क्रीम इस्तेमाल करते रहेंगे, ठीक होगा होगा ठीक होगा, वो लगातार एक दो तीन साल तक चल जाता है। तो ऐसा कभी मत करिएगा। अगर आप झोला छाप या मेडिकल शॉप से ले रहे हैं तो इन चार मेडिसिन का लेके आप एक मंथ इस्तेमाल करिए, आपके पूरी तरह ठीक हो जाएंगे। और आप डॉक्टर से सलाह से ले रहे हैं तो ज़्यादा बेस्ट है, डॉक्टर से सलाह लेकर ही कोई दवा लेना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।